नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आज हमारे परिवार में एक लाख से ज़्यादा सदस्य जुड़ चुके हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इस खुशी को आप लोगों के साथ शेयर करूँ और अपनी दिल की बातें आपके साथ करूँ। और कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी को, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। मैं कभी भी आपको वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहता, फिर भी आप सभी ने इसे अपना चैनल समझकर सब्सक्राइब किया और बहुत ही जल्दी हमारा परिवार एक लाख का हो गया। तो एक बार फिर से मैं आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद कहता हूँ। और जब मैं आप सभी के कमेंट को पढ़ता हूँ तो बहुत खुशी होती है कि आप सभी को मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है और आप सभी बहुत अच्छे अच्छे कमेंट भी करते हो। इनमें से कुछ कमेंट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जिसने मुझे भी मोटिवेट किया और आपको भी मोटिवेट ज़रूर करेंगे। तो मैंने कुछ कमेंट्स के स्क्रीनशॉट लिए हैं और आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वैसे तो आप लोगों ने बहुत से कमेंट किए हैं, पर मैं कुछ ऐसे कमेंट आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो आपको पढ़ने के लिए मोटिवेट करेंगे। तो पहला कमेंट था, ये गणेश राम जी ने किया था। उन्होंने कहा था, हेलो सर, नमस्कार जी, गणेश राम बोल रहा हूँ, नेत्रहीन व्यक्ति। आगे उन्होंने अपना एड्रेस वगैरह लिखा था कि राजस्थान से हैं और उन्होंने कहा था कि आपकी आवाज़ बहुत अच्छी लगी सर और मेरे को आपका पढ़ाने का तरीका बहुत आसान लगा। सर नमस्कार जी, सर आप कैसे हो? मैं विक्टिम, आप संपूर्ण। तो आप देख रहे हैं नेत्रहीन व्यक्ति हैं गणेश राम जी। नेत्रहीन होने के बाद भी पढ़ना नहीं छोड़ा। बहुत कम लोगों में ये जज्बा होता है। गणेश राम जी, अगर आप सुन रहे होंगे तो सलाम है सर आपके जज्बे को। आप इस जज्बे को इसी तरह बनाए रखना, क्योंकि शिक्षा का तो काम ही है दिमाग को जिंदा करना। तो ये देख नहीं सकते फिर भी आवाज़ सुनकर पढ़ रहे हैं। तो आप में या मुझ में ऐसी कोई कमी नहीं है। हम नेत्रहीन या कोई भी ऐसी विकलांगता हमारे अंदर नहीं है। इसलिए खूब मेहनत करिए और पसीना बहाइए, क्योंकि कहते हैं ना कि पसीने की स्याही से जो लिखते हैं अपने इरादों को, उनके मुकद्दर के पन्ने कभी कोरे नहीं हुआ करते। तो खूब मेहनत करिए और खूब जान लगाकर पढ़िए। और आप में से कई बहनों की हो सकता है शादी हो चुकी हो, और वो अब ये सोच रही हूँ कि शादी के बाद कैसे पढ़ें, कंपटीशन एग्ज़ाम की कैसे तैयारी करें। तो देखिए, इनसे आपको मोटिवेशन लेना चाहिए। ये भी आप में से ही हैं। इन्होंने कहा था कि मैं एक हाउस वाइफ हूँ और अपनी पढ़ाई दो साल बाद दोबारा स्टार्ट की। मैं आपकी क्लास से नोट्स बनाती हूँ। तो देखिए, हाउस वाइफ होने के बाद भी दो साल के बाद ये पढ़ाई स्टार्ट कर रही हैं। और एक और मैसेज है जो काजल कुमारी जी ने किया था कि सर मुझे एक बेबी है सिक्स मंथ्स का, उसके केयर करते हुए सब कुछ देखते हुए भी पढ़ रही हूँ। तो देखिए, छः महीने का बेबी है इनका, फिर भी उसकी देखभाल भी कर रही हैं, परिवार को भी संभाल रही हैं और कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम के लिए तैयारी भी कर रही हैं, पढ़ रही हैं। तो इनसे आपको मोटिवेशन लेना चाहिए। ये भी आप में से ही हैं और मेहनत कर रही हैं। और एक और कमेंट मैं आपको दिखाता हूँ, ये भी आया था कि brother I am fifty five years old, you are very good instructor, I read every video when got time, I also encourage many student for video, God bless you. तो देखिए, पचपन साल होने के बाद भी ये पढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं और स्टूडेंट्स को भी एनकरेज कर रहे हैं पढ़ने के लिए। तो ऐसे बहुत से कमेंट आते हैं जिन्हें पढ़कर दिल खुश हो जाता है और मेहनत करने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो आप सभी इसी प्रकार लगन से पढ़िए, एक दिन ज़रूर कामयाब होंगे। और आप लोगों ने सभी वीडियो को बहुत प्यार किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने ज्योग्राफी की लगभग सोलह सत्रह वीडियो अभी तक अपलोड कर दी हैं और पॉलिटी की भी ग्यारह बारह वीडियो अपलोड कर दी हैं, जिसमें मैंने ज्योग्राफी के लगभग जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उन्हें कवर कर दिया है। हाँ, अभी कुछ टॉपिक्स बचे हैं, उन्हें भी मैं कवर कर दूंगा। मैं ज्योग्राफी और पॉलिटी इन दोनों को साथ-साथ लेकर चलूँगा और जो अगली वीडियो है वो ज्योग्राफी की ही होगी, इसीलिए चिंता मत करिए, ज्योग्राफी भी मैं कंप्लीट कर दूंगा। और अंत में मैं कुछ लाइनें बोलना चाहता हूँ जो कि मुझे बहुत मोटिवेट करती हैं और आपको भी करेंगी कि मंजिल यूं ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, वो बोली कि तिनका तिनका उठाना पड़ता है। बहुत बहुत धन्यवाद।